23 तारीक के दिन यहां प्रिंसिपल सर ने एक SMS लिखा और सभी गार्जिन्स के मोबाइल पर पेज़ा है कि जिन जिन लोगों ने अपना फी बुक कलेक्ट नहीं किया है या फी नहीं दिया है वो ततकाल आकर के अपना फी बुक कलेक्ट करें और फी की पेमेट करें तो कल 25 तारीक का डेट उन्होंने दिया था तो कल यहां में गेट आप देख रहे हैं यहां से लेकर एक नंबर गेट जहां वो फाटक है इतना लंबा लाइन लगा हुआ था और कितने गार्जिन ऐसा थे जो दो-दो घंटे लाइन में कड़े रहे हैं तब जाकर के फीबुक दूसरा में पास फीबुक है मैं पको दिखाता हूं इस पीबुक के सबसे पहले पन्ने पर इन्होंने क्या लिखा हुआ है में इंटेनेंस फी अब स्कूल बंद है आप सभी को पता है डेसमन लॉकडाउन है लाइब्रेरी का फी मांग रहे हैं जबकि बच्चा लाइब्र दूसरा इन एप्सके बड़ी खामी ये है कि इन एप्स के अंदर एक क्याप लॉक होता है क्याप लॉक का मतलब एक बार में आप सौ से ज्यादा लोग मीटिंग नहीं कर सकते इनके पास हरे क्लास में तीन चार चार सेक्शन में साथ किसी इस तरह से बच्चे हैं सो बच्चे एक बार अगर उसमें लॉग इन कर ले तो जो बाकी के 100-100 बच्चे बच्चेंगे वो उसमें लॉग इन ही नहीं कर सकते हैं इसका मतलब आपको सुब अच्छे बज़े से हम रासन की लाइन में लगते हैं वैसे सुबह से गारजन को तयार होना पड़ेगा कि हम बच्चे को लॉग इन करके बैटें ताकि उसका नंबर आ जाए और उसको पढ़ाई मिले वह भी कैसी पढ़ाए जिसमें ने टीचर की शकल नजर आती है उसकी आवाज सुनाई देती है वह बोड पर क्या लिख रहा है वह उसको सुनाई नहीं देता है और गलती से अगर बच्चा पूछ ले कि सर आपनी क्या लिखा है खोल के देख सकता है पढ़ाई लिखाई हो नहीं रही है शुरू में इन्होंने तीन चार पांच चैप्टर के एक साथ लिख करके दे दिए बच्चे सिर्फ क्वेश्चन आंसर उतार रहे हैं उन्हें नहीं वाइड मीनिंग पता है ना को समझाने वाला मिला किसी भी तरक कोई प्रक्टिस तो हो नहीं रहा है दूसरी चीज है जब इस लॉकडाउन आपको पता है कि बच्चों की मांसी किस्तिती नहीं ठीक है उनको घर से बाहर जाने का परमिशन नहीं है वह खेल नहीं पा रहे है इतना प्रेशर बच्चों के उपर क्यों डाल रहे है वह जो कर करना चाहिए अगर आपके पास उतना समर्थ नहीं है पढ़ाने का तो जो अन्नेसेसरी चाप्टर्स है उनको आप कम कीजिए अगर आपको लगता जरूरी है उसको पूरा पढ़ाईए लेकिन ड्राइंग कराना सुपीड़ू के आर्ट्स देना इसके अलावा हैंड्राइट चोटे-चोटे बच्चे हैं जो कि कभी जिंदिगी में ऑनलाइन कभी गए नहीं पढ़ाई नहीं उन बच्चों के ऊपर इतना प्रेशर डालने का कोई मतलब पैदा नहीं होता सिदी सी बात है उपर से जो टीचर्स है वो टीचर्स सिर्फ रीडिंग लगा रहे हैं अगर नहीं चुकिए इतना सारा करिकुलम मिल रहा है तो हम पेरेंट्स भी कही-कही मजबूर हो जाते हैं उनके उपरसर डालने में कि तुमको यह पढ़ना पढ़ेगा बेटा क्योंकि यह दिया हुआ है कि सबसे पहली चीज तो यह है जो ऑनलाइन पढ़ाने का यह सिक्षा जो बढ़ाई से रिलेटेड बार दूसरी चीज है चुके इस वक्त पैंडमिक है पैंडमिक ने लोगों की आयका कोई स्रोथ नहीं है जो सरकारी करमचारी यह उनके बारे में तो फिर भी समझ में आता लेकिन जो लोग ऐसे सेक्टर में काम कर रहे हैं जिनका की जो है तो कोई आयका स्रोथ दुबारा से चालू नहीं हो जाता है तब तक उन्हों को फीस में छूट दीजिए यह आम लोगों की आप से गुजारिस हैं और बहुत है कि हम लोग फीस ना देना पड़े इतना हम लोगों कीजिए सबसे बड़ी बात है कि यह स्कूल के सामने हैं सेंग जोस को खिला सकते हैं और यहां पर यह स्टाइल में लेते हैं यहां पर किसी टीचर की तंका 5000 है तो किसी की 6000 है ऐसे टीचर से आप पढ़ा रहे हैं और अगर आपके पास कोई एक्सपेंस आ भी रहा है तो उस एक्सपेंस को बहन करने के लिए सेंड जोसफ और्गनाइजेशन पूरी तरह से सक्षम है यह बात आपको समझने पढ़ेगी दूसरी बात चुके यह स्कूल CLW के प्रिमाइसस माता है रेलवेस की गार्जियन है यह बिल्डिंग जो आप देख रहे हैं इतनी बड़ी बिल्डिंग जिसकी बिल्डिंग फीस यह मांगते है इस बिल्डिंग लेकिन जो गार्जियन अपने बच्चों का भविश्व बनाने के लिए बहनत करते हैं अगर उन गार्जियन को अच्छी तरह से पढ़ाई नहीं मिल पाएगा बच्चों को इस पेंडमिक में एक तो पेंडमिक की मार है उपर से बच्चों की पढ़ाई भी नुक्सान हो र आमी में धार्जियन को पेंडमिक मेंडमिक